लेकिन कुछों कहते हैं तो बहुत कुछ फ्रीरम प्रिशंगी बात करते हैं लेकिन आपने देखा होगा इमर्जेंसी इतनी बड़ी घटना कोई फिल्म नहीं बना पाई आप क्योंकि सत्य को दबाने के लगाता प्यास हुई हमारी देश को भार भी आजब इन दुन आप में देखा होगा कश्मिर फाई फिल्म की चर्टा कर देंगा और जो लोग हमेशा फिल्मों का अक्स्परेशन की जड़ने लेकर की गुमते हैं वह पूरी जमात बोख्राजी पिछे पाच्छे जिन से और ये फिर का तक्षों के आधार पर आट के आधार पर उसकी विवेचला करने के बजाएट उसको डिस्क्रेश करने के लिए बड़ा मुहिं चला आपने देखा हुआ एक पूरी एको सुस्टिम कोई सब्ध उजागर करने का साहस करें उसको जो सत्य लगा उसके प्रस्थ देने कोशिश की लेकिन उस सत्य तो ना समझने की तैयारी ना स्विकानने की तैयारी है नहीं दुनिया इसको देखे इसके लिए उनकी मंजूरी है जिस प्रकाम का शड़ियंदर पिछले पांच-छे दिन से चल रहा है मेरा विशा को फिल्म नहीं है मेरा विशा है कि जो सत्य है उसको सभी स्वरूप में देश के सामने लाना देश के भलाई के लिए होता है कि इसको एक जीन नहीं दूसरी नहीं कुछ दूसरी फिल्म नहीं करता है लेकिन तो तरानी हो रही है कि जिस सत्य को इतने सालों तक दबादर के रखा उसको तप्षों के आधार मर्जे बार लाया जा रहा है और कोई महनत करक के ला रहा है तो उसको पूरी इंको सुस्थम लगदे है जूति बार इसे थम्हें जो सत्य के लिए जीने वाले लोग हैं उन्होंने सकते के खाती खड़े होना उनकी जिम्मेबारी होती है और इस जिम्मेबारी मैं आशा करूँ अपसर में नहीं